Welcome to Chem Explore channel. देखो ARCI जो International Advanced Research Centre for Powder Metallurgy and New Materials का जो एक ऑटोनोमस सेंटर है, ठीक है, Govt. of India का, जहाँ पे वेरियस पोस्ट रिलीज हुआ है उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Various scientist G, scientist B, technical assistant A, technician A, technical officer A and driver A का पोस्ट रिलीज हुआ है उसके बारे में हम लोग डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो before going to start this video, if you are new to this channel, subscribe to this channel for the latest job update video. And इस चैनल पे जो टोटल व्यूअरशिप है उसमें ओनली 30% स्टूडेंट ने चैनल को Subscribe किया है। तो एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को Subscribe करो, शेयर करो। तो देखो ये बेसिकली इसका official website है, ठीक है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। नीचे जाओगे तो you can see यहाँ पे वेरियस पोस्ट है जिसका last date is your 16 October, right. यहाँ पे जाकर अगर क्लिक करोगे तो डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा and then you can see various post है, एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं। फर्स्ट जो पोस्ट है Scientist जी का पोस्ट है, ठीक है, यहाँ पे एक वैकेंसी है, पे लेवल काफ़ी हाई है, ठीक है। एंड यहाँ पे कौन सी कैटेगरी के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, masters degree in physical science, bachelors degree in engineering student apply कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस भी चाहिए। एंड यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा, देखो यहाँ पे सिलेक्शन होगा based on presentation on R&D achievements and future plans followed by personal interview, right. तो ये थोड़ा हाई स्केल का पोस्ट, इसका सैलरी लेवल काफ़ी हाई है, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट जो पोस्ट है Scientist बी, ठीक है, यहाँ पे MSc student directly apply कर सकते हैं इन फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेटल साइंस, और बी और B Tech in metallurgy, materials, mechanical, electrical engineering student इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे mode of selection personal interview के थ्रू होगा, ठीक है। दो ही पोस्ट है, पे लेवल 10 है, इसका you can see total amount क्या मिलेगा, ये 99,000 अप्रॉक्सीमेटली मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जॉब रिक्वायरमेंट में क्या है, यहाँ पे भी मेंशन किया गया है, ठीक है ना। Ongoing different R and D project में काम करना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो पोस्ट है Technical Officer ए का पोस्ट है, जहाँ पे टोटल 3 वैकेंसी है, पे लेवल 7 है। You can see इसका टोटल एनरोलमेंट्स कितना होगा, ठीक है। एज लिमिट 30 ईयर्स, ठीक है। प्रीवियस पोस्ट के लिए age limit 28 years for the general student, इसके लिए एज लिमिट 30 ईयर्स, ठीक है। तो यह एसेंशियल क्वालिफिकेशन में MSc in physics, chemistry, analytical chemistry, metal science, you can see various B और बी टेक इंजीनियरिंग स्टूडेंट भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। You can see यहाँ पे कौन सी जॉब रिक्वायरमेंट चाहिए, ठीक है ना। पोस्ट कोड जो 4 है, यहाँ पे you can see technical assistant का पोस्ट, यहाँ पे एक ही वैकेंसी है। एंड यहाँ पे बीएससी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, BSc in physical science, physics, chemistry as one of the subject. तो यहाँ पे और भी वेरियस स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और you can see last में टेक्निकल ए का पोस्ट है, जहाँ पे 4 वैकेंसी है। ये जो पोस्ट है यहाँ पे आईटीआई स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हायर क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए। ड्राइवर का जो पोस्ट है यहाँ पे भी 10th पास और एसएससी स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। ऑलराइट, तो यहाँ पे कैसे अप्लाई करना होगा, देखो यहाँ पे जाके ये लिंक पे जाके क्लिक करना है, then you can apply for this post. बहुत ही सिंपल एप्लीकेशन प्रोसेस है। उसके बाद एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें, scientist G, scientist B, technical officer A का जो पोस्ट इसमें जनरल ओबीसी स्टूडेंट के लिए five hundred rupees, S C S T P W D student के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज़। अगर technical assistant A, technical A driver post है उसके लिए थोड़ा कम है, three hundred and one fifty rupees, ठीक है। उसके बाद सिलेक्शन के बाद में मैं बता दिया डिफरेंट पोस्ट के लिए डिफरेंट सिलेक्शन प्रोसेस है, ठीक है। यू कैन सी यहाँ पे मेंशन किया गया है mode of selection for a particular post, ठीक है। अगर हम लोग डायरेक्ट जो M S C physics chemistry science stream का जो पोस्ट है यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू के थ्रू होगा, Direct Recruitment होगा, ठीक है ना। उसके बाद पोस्ट वाइज एग्जामिनेशन की अगर बात करें, टेक्निकल असिस्टेंट ए के जो पोस्ट थे यहाँ पे एग्जाम था, जहाँ पे बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन ए का जो पोस्ट है यहाँ पे भी यू कैन सी एग्जाम होने वाला है। ड्राइवर ए का जो भी पोस्ट है यहाँ पे भी एग्जाम होने वाला है। और यहाँ पे एग्जाम कहाँ पे होगा, exam is basically exam centre Hyderabad में होगा, ठीक है। तो इतना ही इस वीडियो में डिस्कस करना था। All the best for the job application and thank you very much for watching this video.